तो हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको एक पायलट प्रोजेक्ट के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जो कि CSC पर शुरू किया जा चुका है। और इस प्रोजेक्ट की जैसे जैसे शुरुआत होगी, जैसे ही ये प्रोजेक्ट अपने पीक पर पहुंचेगा तो आपको ये अच्छी खासी इनकम करा के देगा। इस प्रोजेक्ट में आपको करना क्या है, आपको सिर्फ जितने भी आधार कार्ड हैं उन आधार कार्ड पर आपको डॉक्यूमेंट अपडेट करने हैं। और डॉक्यूमेंट अपडेट करने के लिए उसका कुछ टर्म कंडीशन है, वो टर्म कंडीशन आपको समझ लेने हैं इस वीडियो में। साथ ही ये भी समझ लेना है कि आप डॉक्यूमेंट को अपडेट किस तरीके से करेंगे और कौन-कौन से वो डॉक्यूमेंट हैं जिन्हें आप अपडेट करेंगे। साथ ही साथ आपको एक आधार कार्ड पर डॉक्यूमेंट अपडेट करने का कितना चार्ज लेना है, कितना कम से कम और कितना ज़्यादा से ज़्यादा आप चार्ज लेंगे, तो ये सभी चीज़ें आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि आप किस तरीके से आधार कार्ड पर डॉक्यूमेंट को अपडेट करेंगे। डॉक्यूमेंट को अपडेट करने के लिए एक नया फीचर यहाँ पर ऐड किया जा चुका है। अगर आप माई आधार वेबसाइट पर आएंगे, माई आधार पोर्टल, तो यहाँ पर आप बिल्कुल नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन ऐड किया हुआ है, यहाँ पर मिलेगा डॉक्यूमेंट अपडेट का। तो इस पर आप यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए बताया गया है ये नॉमिनल चार्ज ऑफ रुपये twenty five to be paid for the service. यहाँ पर आप एक छोटा सा चार्ज है जो कि पच्चीस रुपये का चार्ज है, ये आपको यहाँ पर देना होगा चार्ज। अब देखिए यहाँ पर आपको गवर्नमेंट को पच्चीस रुपये चार्ज देना है, तो अब आप ग्राहक से कितना चार्ज लेते हैं वो अलग की बात है। तो यहाँ पर आप ये मान करके चलिए कि आपका पचास रुपये तो ये एक अपडेट पर हो ही जाता है, क्योंकि यहाँ पर बैकएंड में CSC की तरफ से कुछ नहीं मिलने वाला है, बल्कि आप जो भी लेंगे वो ग्राहक से ही लेंगे। अब इनमें ये भी यहाँ पर बताया गया है डेमोग्राफिक डिटेल, जैसे कि नाम, gender, date of birth, address, ये चीज़ें कुछ बदलने वाली नहीं हैं। अगर आपको इन्हें बदलना है तो आपको माई आधार पोर्टल का यूज करना होगा, ठीक है। और जो पच्चीस रुपये लिए जाएंगे नॉन रिफंडेबल हैं। तो ये सब करने के बाद आप इसे सिंपल सा यस कर देंगे। उसके बाद आप जो लिखा है नेक्स्ट, तो नेक्स्ट पर कर देंगे क्लिक। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपकी सभी डिटेल यहाँ पर शो की जाएंगी, जो भी डिटेल आपकी हैं, ठीक है। ये डिटेल आप एक बार देख लें, उसके बाद आप इस चेक बॉक्स को टिक कर दें और नीचे की तरफ आप आएंगे तो यहाँ पर आपको, यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा है गाइडलाइंस फॉर अपलोडिंग डॉक्यूमेंट। तो यहाँ पर आपको ये देख लेना है कि जो डॉक्यूमेंट आप यहाँ पर अपलोड करने जा रहे हैं उनका साइज़ वगैरह कैसा क्या है। तो कम से कम जो साइज़ बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा रहे वो दो एम बी रहे और जे पी ई जी या पी एन जी या पी डी एफ यही फॉर्मेट रहने चाहिए जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड करें। अब बात आती है कि यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट कौन से अपडेट करने हैं और कौन से अपलोड करने हैं। तो डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपको दो तरीके के अपलोड करने होंगे। एक अपलोड करना है प्रूफ ऑफ एड्रेस और एक अपलोड करना है proof of identification, P O A और पी ओ आई, ठीक है। तो पी ओ ए में आप ऐसा कोई डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं जिसमें कि उस व्यक्ति का फ़ोटो वगैरह होना चाहिए आइडेंटिफिकेशन में, ठीक है। तो आइडेंटिफिकेशन वाला जो डॉक्यूमेंट है उसमें फ़ोटो होना चाहिए और जो एड्रेस वाला डॉक्यूमेंट है उसमें फ़ोटो के साथ ही साथ उस एड्रेस भी होना चाहिए। अब फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड है, आर्म्स लाइसेंस है, बैंक पासबुक है, पैन कार्ड है, स्कूल आईडी कार्ड है या ई पैन है, पासपोर्ट है या फ़ोटो बैंक कोई एटीएम कार्ड हो जिसमें फ़ोटो वगैरह होता है, ड्राइविंग लाइसेंस है। तो इस तरीके के यहाँ पर आपको बहुत से ऑप्शंस मिल जाते हैं। अगर ये सभी डॉक्यूमेंट, वोटर आईडी भी है इसमें, तो इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर सकते हैं प्रूफ ऑफ आइडेंटिफिकेशन।
जैसे प्रूफ ऑफ एड्रेस के लिए कौन सा डॉक्यूमेंट आप अपलोड करें तो उसका लिस्ट आप देखें तो लगभग वही आ, मिलते जुलते यहाँ पर वही सभी डॉक्यूमेंट हैं। तो इनमें से जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड करना चाहें वो डॉक्यूमेंट आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लें। और सेलेक्ट करने के बाद जैसे कि मैंने फॉर्मेट में आपको बताया है तो वही डॉक्यूमेंट आप स्कैन करके यहाँ पर अपलोड कर दें। उसके बाद ये जो चेक बॉक्स आप देख रहे हैं इस चेक बॉक्स को टिक करके आप सिंपल सा नेक्स्ट पर कर दें क्लिक। और नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको पेमेंट वगैरह यहाँ पर कर देना है और आपको ध्यान रखना है जो ये एस आर एन नंबर ये लिखा हुआ रहता है, ठीक है, मैं यहाँ मैंने यहाँ पर फ़िलहाल हाइड कर दिया है, लेकिन आप इस एस आर एन नंबर को नोट डाउन करके अच्छे तरीके से रख लें, जिससे कि आगे जैसे ही ये डॉक्यूमेंट एक्सेप्ट होंगे तो यहाँ पर आपका जो एस आर एन नंबर है ये यहाँ पर अप्रूव हो जाएगा। अब उसके बाद दोस्तों आगे बात आती है कि कौन से ऐसे लोग हैं जिनको ये अपडेट कराने हैं, किन लोगों को आधार कार्ड के डॉक्यूमेंट अपडेट कराने होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है विगत दस वर्षों के दौरान आधार नंबर व्यक्ति की पहचान के रूप में उभरा है। फिलहाल ये चीज़ें तो अलग की बात है। यहाँ पर देखिए लिखा है ऐसे व्यक्ति जिन्होंने अपना आधार दस वर्ष पूर्व बनवाया था और उसके बाद से आज तक उसने कभी भी कोई भी अपडेट नहीं कराया है, तो ऐसे नए ऐसे आधार धारकों को अपने डॉक्यूमेंट को अपडेट कराने का आग्रह किया जाता है। फिलहाल अभी तो आग्रह किया जा रहा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ये कंपलसरी है सभी लोगों के लिए। और ये जैसे ही मैंडेटरी किया जाएगा तो उस समय पर सी एस सी वीएलई जो है वो नंबर टॉप पे उभरेगा इन कामों को करने के लिए। और जो वीएलई जितना ज़्यादा काम करेगा उसको उतनी ही ज़्यादा यहाँ पर इनकम भी हो जाएगी। और आप ये मान करके चलिए जब पच्चीस रुपये nominal charge U I D I ले रहा है तो पच्चीस रुपये आप भी अपना चार्ज खुद का सर्विस चार्ज यहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है, उसमें कोई इशू वाली बात नहीं है। तो बस दोस्तों इस वीडियो में यही जानकारी थी, उम्मीद है पसंद आया होगी। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए हैं कल भी इस तरीके का नया वीडियो देखना है, बल्कि मैं एक दिन में दो दो तीन तीन वीडियो चलाता हूँ। अगर आपको सभी वीडियोज़ देखने हैं तो आप हमारे इस youtube channel को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, अगर टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहें डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ पर जाकर के ज्वाइन टेलीग्राम पर क्लिक करें और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें। धन्यवाद।